नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जनरल स्टडी पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को कनेक्ट कर सकते हो। ये सारे एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। कंटेक्स्ट हम थोड़ा बाद में डिस्कस करते हैं, पहले बेसिक्स की बात करते हैं। देखो, आप सीबीआई यानी सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन का ओरिजिन ट्रेस कर सकते हो 1941 के स्पेशल पुलिस इस्टेब्लिशमेंट एक्ट में। वैसे सीबीआई एक स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, इसे अलग से स्पेशली पार्लियामेंट के एक एक्ट की सहायता से नहीं इस्टेब्लिश किया गया है। कौन से केसेस को सीबीआई के द्वारा इन्वेस्टिगेट किया जाता है? Economic crimes, special crimes, cases of corruption या फिर दूसरे हाई प्रोफाइल केसेस। वैसे तो देखो, लॉ एंड ऑर्डर जो है वो स्टेट्स की पावर में आता है। आप संविधान का सातवां शेड्यूल अगर देखोगे तो उसमें तीन लिस्ट हैं, यूनियन लिस्ट, कॉन्करेंट लिस्ट और स्टेट लिस्ट। तो लॉ एंड ऑर्डर स्टेट का सब्जेक्ट है। अब देखो, क्वेश्चन ये उठता है, अगर लॉ एंड ऑर्डर स्टेट का सब्जेक्ट है तो क्या सीबीआई अपनी मर्जी से किसी भी स्टेट में किसी मामले पर इन्वेस्टिगेशन कर सकती है? देखो, कर तो सकती है, इसके लिए स्टेट को अपनी कंसेंट देनी होती है और ये कंसेंट दो टाइप की होती है, एक जनरल कंसेंट और दूसरी स्पेसिफिक कंसेंट। अगर कोई स्टेट जनरल कंसेंट सीबीआई को दे देता है तो फिर सीबीआई नए मामलों में अपने मर्जी से उस स्टेट में जाके इन्वेस्टिगेशन कर सकती है। एक बार जनरल कंसेंट मिल गई मतलब हर एक केस के लिए फिर कंसेंट नहीं लेनी पड़ेगी, स्टेट की अनुमति नहीं लेनी पड़ेगी। दूसरी टाइप की कंसेंट होती है स्पेसिफिक कंसेंट। ये जो कंसेंट होती है स्पेसिफिक केस के लिए दी जाती है। हर नए केस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए फिर से ये स्पेसिफिक कंसेंट लेनी पड़ती है। देखो, एक टेक्निकली इनकोरेक्ट एग्जाम्पल की सहायता से आपको बताऊं, जनरल कंसेंट मतलब लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन आपको मिल गया किसी चीज का, फॉर एग्जाम्पल नेटफ्लिक्स का। अब आपको अपना नेटफ्लिक्स अकाउंट जो है बार बार रिन्यू करवाने की आवश्यकता नहीं है हर मंथ। स्पेसिफिक कंसेंट मतलब आपको एक महीने का सब्सक्रिप्शन मिला है और हर महीने आपको अपना जो अकाउंट है वो रिन्यू करवाना पड़ेगा। ये टेक्निकली इनकोरेक्ट एग्जाम्पल है, लेकिन बस समझने के लिए है। थोड़ी सी और इंफॉर्मेशन सीबीआई के बारे में। Ministry of personnel, public grievances and pensions, इस मिनिस्ट्री के ज्यूरिडिक्शन में आती है सीबीआई और सीबीआई को एग्जम्पशन मिली हुई है आरटीआई से। ये एक क्रिटिसिज्म भी है कि सीबीआई की अकाउंटेबिलिटी नहीं है।
इवन नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी और नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड ये भी आरटीआई के दायरे से बाहर हैं। तो ये हमने बात कर ली बेसिक्स की। अब बात करते हैं कंटेक्स्ट की। सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक ऑर्डर में कहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट बिना स्टेट्स की परमिशन के सीबीआई की जुरिडिक्शन को एक्सटेंड नहीं कर सकते स्टेट्स में। काइंड ऑफ वही बात जो हमने शुरुआत में डिस्कस की कि कंसेंट लेना जरूरी है स्टेट्स की, स्टेट्स में किसी मामले को सीबीआई को इन्वेस्टिगेट करने के लिए। इसके बाद देखो एक इंपॉर्टेंट बात, मान लीजिए स्टेट्स ने जनरल कंसेंट दे दी सीबीआई को कि आप जब मर्जी चाहो स्टेट्स में नए केसेस रजिस्टर कर सकते हो, इन्वेस्टिगेशन कर सकते हो। इसका मतलब यह नहीं कि स्टेट्स बाद में वो जनरल कंसेंट वापस नहीं ले सकते। जब चाहे स्टेट वो जनरल कंसेंट वापस भी ले सकते हैं। ऐसा नहीं कि एक बार बिका हुआ माल वापस नहीं होगा, एक बार दे दी कंसेंट तो दे दी, ऐसा कुछ नहीं है। जनरल कंसेंट स्टेट्स के द्वारा वापस भी ली जा सकती है। और इवन इस आर्टिकल का फोकस ही ये है कि कैसे पिछले कुछ दिनों में आठ ओपोजिशन वाले स्टेट्स ने जनरल कंसेंट वापस ले ली है। और देखो जब किसी स्टेट के द्वारा जनरल कंसेंट वापस ले ली जाती है तो फिर इसका मतलब यह भी नहीं कि पुराने जो जिन मामलों पर इन्वेस्टिगेशन सीबीआई कर रही है अब उन पर भी सीबीआई इन्वेस्टिगेशन करना बंद कर देगी। नहीं, पुराने जो इन्वेस्टिगेशन चल रही है वो तो चलती ही रहेगी, सिर्फ नए मामलों को इन्वेस्टिगेट करने के लिए कंसेंट लेने की आवश्यकता पड़ेगी, स्पेसिफिक कंसेंट स्टेट से, अगर जनरल कंसेंट किसी स्टेट के द्वारा सीबीआई से वापस ले ली जाती है। तो ये आपने समझ लिया पूरा बैकग्राउंड और कंटेक्स्ट। अब मैं आपको सिंपली बताता हूं होता क्या है, जो आपको आंसर में लिखना नहीं है। सीबीआई देखो काम करती है सेंट्रल गवर्नमेंट के इशारों पर। कोई भी सरकार हो वो सीबीआई का इस्तेमाल करती है अपने पॉलिटिकल पर्पजेज के लिए, अपोजिशन के लीडर्स को डराने के लिए, अपने स्कोर्स सेटल करने के लिए, मतलब दुश्मनी निकालने के लिए, उनका ध्यान डाइवर्ट करने के लिए, उनकी एनर्जी वेस्ट करने के लिए, कई बार रीजनल पार्टीज को डराने के लिए कि आप हमारे साथ अलायंस कर लो, अदरवाइज आपके लीडर के खिलाफ करप्शन का मामला दर्ज कर लिया जाएगा सीबीआई के द्वारा। तो इस प्रकार से सीबीआई का इस्तेमाल सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है अपने स्कोर्स सेटल करने के लिए। जो भी गवर्नमेंट होती है, किसी पर्टिकुलर गवर्नमेंट की बात नहीं है। तो फिर बहुत बार वो स्टेट्स, मान लीजिए सेंटर में सरकार है बीजेपी की, एनडीए की, और स्टेट्स में सरकार है कांग्रेस की, तो स्टेट में कांग्रेस के जो मुख्यमंत्री होते हैं उन्हें डर लगता है कि सीबीआई को जनरल कंसेंट जो दी हुई है, ऐसा नहीं कि सीबीआई मेरे खिलाफ ही इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट कर दे और मुझे कोर्ट के धक्के खाने पड़े या फिर मैं किसी कंट्रोवर्सी में फंस जाऊं।
तो फिर कांग्रेस के मुख्यमंत्री क्या करेंगे, सीबीआई को दी हुई जनरल कंसेंट वापस ले लेंगे। तो अब सीबीआई को तो स्पेसिफिक कंसेंट की आवश्यकता पड़ेगी और स्पेसिफिक कंसेंट फिर स्टेट देता ही नहीं है। मैं आपको एक बिल्कुल छोटे से एग्जाम्पल की सहायता से बताता हूं। अशोक गहलोत का नाम सामने आया था। अशोक गहलोत राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं। उनका नाम सामने आया था जब सचिन पायलट पे आरोप लगा था कि वो बीजेपी के साथ बात कर रहे हैं, विधायकों की खरीद फरोख्त वो कर रहे हैं, ऐसा आरोप उन पर लगा था। तो फिर कई सारे लीडर्स ने ये आरोप लगाया था अशोक गहलोत पर कि आप कानून से अलग जाके इस प्रकार से फोन टेप करवा रहे हो, इसकी सीबीआई इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। अब पहले तो राजस्थान ने जनरल कंसेंट दी हुई थी सीबीआई को, और राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को डर लगा कहीं सीबीआई जिनको जनरल कंसेंट दे रखी है वो मेरे खिलाफ केस ना दर्ज कर ले इस मामले में, तो उन्होंने जल्दी से सीबीआई को दी हुई जनरल कंसेंट वापस ले ली। तो मतलब अब सीबीआई फिर अशोक गहलोत के ऊपर केस नहीं दर्ज कर सकती थी, उनको स्पेसिफिक कंसेंट लेने की आवश्यकता थी। स्पेसिफिक स्पेसिफिक कंसेंट राजस्थान की गवर्नमेंट देगी नहीं, तो मतलब उनके ऊपर से खतरा टल गया। ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है। तो जनरली ऐसा ही होता है, जो अपोजिशन वाले स्टेट्स होते हैं जिनको डर लगता है कि सीबीआई का इस्तेमाल सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा किया जा रहा है अपनी दुश्मनी निकालने के लिए, फिर वो जनरल कंसेंट वापस ले लेते हैं। एक और एग्जाम्पल आप देख लीजिए, तेलुगु देशम पार्टी, इन्होंने एनडीए से समर्थन वापस ले लिया था 2018 में। उसके बाद तेलुगु चंद्रबाबू नायडू को यह लगता था कि सेंट्रल गवर्नमेंट सीबीआई का इस्तेमाल कर सकती है मुझे फंसाने के लिए, तो उन्होंने जनरल कंसेंट वापस ले ली कि अब कोई भी केस आंध्र प्रदेश का हो आप सरकार की अनुमति के बिना दर्ज नहीं कर सकते। तो काइंड ऑफ उन्होंने अपने आप को बचा लिया। बचा लिया मतलब यूं नहीं कह सकते कि हम वो अपराधी थे, बचा लिया, खतरे को टाल दिया, ये कहा जा सकता है। तो ये हमने समझ लिया कि होता क्या है, प्रैक्टिकली क्या होता है। पॉलिटिक्स से संबंधित चीजें आपको लिखने नहीं है आंसर्स में, ये सिर्फ समझने के लिए है। इसके बाद ये बताया गया है कब कब विभिन्न स्टेट्स ने सीबीआई से जनरल कंसेंट वापस ली। कर्नाटक एक ऐसा स्टेट है जिसने पास्ट में काफी बार सीबीआई से जनरल कंसेंट वापस ली है। नवंबर 2018 में आंध्र प्रदेश ने सीबीआई से जनरल कंसेंट वापस ली थी। उसके बाद वेस्ट बंगाल ने भी सीबीआई से जनरल कंसेंट वापस ले ली थी। छत्तीसगढ़ तीसरा ऐसा राज्य बना जिसने जनवरी 2019 में सीबीआई से जनरल कंसेंट वापस ले ली। उसके बाद राजस्थान ने भी जनवरी 2020 में जनरल कंसेंट को विड्रॉ कर लिया स्टेट में इन्वेस्टिगेशन के लिए। अब हम बात करते हैं कुछ दूसरे इश्यूज जो सीबीआई की फंक्शनिंग को प्रभावित करते हैं। सबसे पहला इशू एक्सेसिव पॉलिटिकल इंटरफेरेंस, बहुत ज्यादा पॉलिटिकल इंटरफेरेंस। सेंट्रल गवर्नमेंट के इशारों पर काम करती है सीबीआई, इंडिपेंडेंट होकर काम नहीं करती है। Cover up wrong doing, keep coalition allies in line.
कवर अप रॉन्ग डूइंग का मतलब देखो ये है, चूंकि सीबीआई सेंट्रल गवर्नमेंट के इशारों पर काम करती है तो ऐसे केसेस जिनको लेके सेंट्रल गवर्नमेंट को एम्बेरसमेंट का सामना करना पड़ सकता है, उन केसेस में सेंट्रल गवर्नमेंट की गलतियों को ढक दिया जाता है सीबीआई के द्वारा। ना ना सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट बल्कि मान लीजिए स्टेट में भी बीजेपी की सरकार है, सेंटर में भी बीजेपी की है, तो फिर स्टेट गवर्नमेंट की गलतियों को भी छुपा लिया जाता है अगर सेम सरकार है। काफ़ी बार जो सहयोगी दल होते हैं उनको डराने के लिए कि अगर आप सरकार से अलग हुए तो सीबीआई को आपके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन के लिए छोड़ दिया जाएगा, आप फंस जाओगे, तो उनको डराने के लिए सीबीआई का इस्तेमाल किया जाता है। Enormous delays in concluding investigation, लंबा समय सीबीआई के द्वारा लगा दिया जाता है काफ़ी बार केसेस के इन्वेस्टिगेशन में। क्रेडिबिलिटी बहुत ज़्यादा कम है। हालांकि देखो स्टेट पुलिस से तो ज़्यादा ही है सीबीआई की जो क्रेडिबिलिटी है, लेकिन वैसे क्रेडिबिलिटी काफ़ी कम हुई है। मतलब जो जानकार लोग हैं, आप जैसे लोग जिनको पता है चीज़ों का क्या कुछ होता है, जैसे आपको याद होगा आलोक वर्मा और अस्थाना, राकेश अस्थाना नाम था शायद उनका, कैसे सीबीआई में लड़ाई हुई थी इन दोनों के बीच में, और इवन सुप्रीम कोर्ट ने भी पिंजरे में बंद तोता करार दिया था सीबीआई को। उसके बाद है लैक ऑफ अकाउंटेबिलिटी, आरटीआई के दायरे में नहीं आती है सीबीआई, तो इनकी जवाबदेही तय नहीं होती। Acute shortage of personnel, direct recruitment नहीं होता है सीबीआई में, डेपुटेशन पे जाते हैं सीबीआई में काम करने के लिए officers. Limited power, limited powers मतलब कंसेंट की आवश्यकता होती है स्टेट से। रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस, रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस मतलब मान लीजिए सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई ऑफिसर है जॉइंट सेक्रेटरी या फिर जॉइंट सेक्रेटरी से ऊपर के लेवल का, तो उनके खिलाफ जांच करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट से अनुमति लेनी पड़ती है। किया क्या जा सकता है? सबसे पहले तो आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल से अलग कर दो सीबीआई को। दूसरा सजेशन, स्टैट्यूटरी स्टेटस आप प्रोवाइड कर दो। अभी ये स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, जैसे कैग है, इलेक्शन कमीशन है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं। चलो आप सीबीआई को कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी मत बनाओ, लेकिन स्टैट्यूटरी बॉडी तो कम से कम बनाओ। Next, twenty fourth report of department related parliamentary standing committee on personnel, public grievances, law and justice. ये जो इस डिपार्टमेंट की चौबीसवीं रिपोर्ट थी ना, इसमें कहा गया था सीबीआई की स्ट्रेंथ को आप इंक्रीज कर दो और ज़्यादा ह्यूमन रिसोर्सेज प्रोवाइड करो, बेटर इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज़ आप प्रोवाइड करो सीबीआई को। इसके साथ साथ आप अकाउंटेबिलिटी भी फिक्स करो। और देखो कंसेंट और ज्यूरिडिक्शन संबंधित जो रूल्स हैं उनको आप ज़्यादा क्लैरिटी से ले डाउन कर दो, ताकि ऐसा नहीं कि अपोजिशन की सरकार है तो फिर कंसेंट वापस ले ली, अगर सेम पार्टी की सरकार है सेंटर और स्टेट में तो फिर कंसेंट दे दी, ऐसा नहीं होना चाहिए। पर्सनल विम्स एंड फैंसीज पे अगर इंस्टीट्यूशंस काम करेंगे तो इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। इसके बाद एक नए लॉ के थ्रू सीबीआई को इस्टेब्लिश करने की आवश्यकता है, वही बात स्टैट्यूटरी स्टेटस देने की आवश्यकता है और इसके लिए पार्लियामेंट में एक, पार्लियामेंट के थ्रू एक नया एक्ट बनाया जा सकता है। जैसे देखो सीवीसी, सीवीसी 1964 में बनी थी और शुरुआत में सीवीसी सिर्फ एक एग्जीक्यूटिव बॉडी थी, लेकिन 2003 में सीवीसी को स्टैट्यूटरी स्टेटस मिल गया था। उसी प्रकार से सीबीआई को भी स्टैट्यूटरी स्टेटस मिलना चाहिए ताकि सीबीआई और ज़्यादा इंडिपेंडेंट होकर काम कर सके।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.